स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। तो बहुत सारे लोग आजकल बहुत रैपिडली वेट लॉस कर रहे हैं एंड um, काफ़ी लोगों को लगता है कि ऐसा वेट लॉस जो रातों रात हो रहा है ये ऑर्गेनिक तरीके से नहीं हो रहा। जैसे कुछ लोग हैं जैसे कुशा कपिला, पायल मलिक, कृतिका मलिक की सिस्टर, यानी जो uh, दो बीवी वाला व्लॉगर है उसकी दूसरी वाइफ की जो बहन है, सब लोगों का हाल ही में कुछ ही महीनों में वेट लॉस ऐसा देखने को मिला कि जो कि पहले कभी देखने को ही नहीं मिला। जैसे पायल है, उसकी तो डिलीवरी हुई थी, ट्विंस थे एंड उसका ऐसा वेट लॉस हुआ। अच्छा, लोग कहते हैं कि हो सकता है जी सर्जरी से हुआ हो, because बीच में एक टाइम पे वो सर्जरी के लिए गई भी थी, उसने कहा था कुछ लंग्स का इशू हो गया है, हालांकि उसका लंग्स का इशू बाद में ठीक नहीं हुआ था और वो कहती थी कि मैं हैवी मेडिसिन पे हूँ लंग्स को लेके, उसके बावजूद यानी वो एंटीबायोटिक्स पे रहते हुए भी पायल मलिक का वेट लॉस रैपिडली हो गया। अब कृतिका जो है वो उसी घर में रहती है, हालांकि उसका वेट लॉस उतनी तेज़ी से नहीं हुआ और टाइमलाइन दोनों की प्रेगनेंसी की सेम थी। इसके अलावा कृतिका की बहन, जिसे कृतिका हमेशा समझाती थी कि वेट लॉस कर लो कर लो, वो भी अचानक से पायल के ही टाइमलाइन के अकॉर्डिंग या उसी के दौरान वो भी एकदम से स्लिम हो गई और इतनी स्लिम कि लोग विश्वास नहीं करते that she is the same woman. अच्छी बात है वेट लॉस करना, हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करना, बट एक कमेंट में देख रही थी, सबके कमेंट सेक्शन में लिखा हुआ था जिन्होंने भी वेट लॉस करा है हाल ही में कि हमें बताओ तो सही कि आप लोगों का वेट लॉस हुआ कैसे, आप लोग कोई फैट बर्नर ले रहे हो या फिर आप Ozempic ले रहे हो। अब ये सब क्या होता है समझाने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं कोई डाइटिशियन या डॉक्टर नहीं हूँ, तो मैं जो भी आपको बता रही हूँ वो based on the research which is already published in the public domain है और ना ही मेरी खुद की कोई पर्सनल ओपिनियन है। ये पीयर रिव्यू जर्नल्स के बेसिस पे मैं बता रही हूँ। तो कुछ भी अगर आपको लगता है कि आपको और जानना है या फिर कुछ भी आपको लेना है या इंटीग्रेट करना है अपनी लाइफ में, तो आपको पता है डाइटिशियन और डॉक्टर से पूछे बिना मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, मेन पॉइंट पे आ जाती हूँ मैं। अभी जो Ozempic है जिसका नाम बहुत अभी सुनने को मिल रहा है, ये है क्या? Basically more than a fat burner, जिसको इसको कहा जाता है फैट बर्नर लोगों के द्वारा, बट ये है नहीं। It is actually something which is meant for those who suffer from type two diabetes. जो भी टाइप टू डायबिटीज़ से सफ़र करते हैं अक्सर उनको ये प्रिस्क्राइब की जाती है। इससे एक तो ब्लड शुगर कंट्रोल में रहती है और दूसरा वेट लॉस भी हो जाता है। तो जो लोगों का weight because of blood sugar बढ़ रहा है या ओबेसिटी है वो कहीं ना कहीं कंट्रोल हो जाती है और पंद्रह से बीस परसेंट इनिशियल डेज में ही वेट अपने आप कम होता है। होता यह है कि जब Ozempic कोई लेता है तो हमारी बॉडी में एक हार्मोन होता है जी एल पी वन, जिसे वो मिमिक करता है और Ozempic हेल्प करता है बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस कम करने के लिए, इंसुलिन बढ़ाने के लिए, और साथ ही साथ जो इंसान Ozempic लेता है उसे वो पेट भरा हुआ है वो वाली फीलिंग लंबे टाइम तक रहती है, तो भूख नहीं लगती है बार बार। अब ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट पकड़ लिया है कुछ लोगों ने जिन्हें लगता है कि भैया वेट लॉस तो करवा ही रहा है, है ना, वेट कम हो जाता है, दूसरा पेट भरे वाली फीलिंग जो है that I am feeling full, वो भी आती है Ozempic लेने से। तो लोगों ने इसको एक तरीके का फैट बर्नर की तरीके से यूज़ करना शुरू कर दिया है, which is actually not good, क्योंकि बहुत सारी बातें हैं। देखिए, Ozempic अगर बहुत अच्छी चीज़ें करता है बॉडी में तो बहुत कुछ ऐसा भी करता है जिसकी वजह से उसे नहीं लेना चाहिए बिना वजह।
अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब करा हो तो लीजिए, वरना उसे सिर्फ इसलिए लेना क्योंकि आपको डायबिटीज़ तो नहीं है बट वेट लॉस का मन है और फुलर फीलिंग आनी है तो Ozempic ले लेते हैं जाके, ये गलत है। क्योंकि क्या होता है ना कि कुछ लोग, इनफैक्ट बहुत सारे लोग जो Ozempic ऐसे ही ले रहे हैं विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, वो लोगों को ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं जिसमें pain on the left side यानी हार्ट की तरफ पेन, चेस्ट पेन, या फिर अगर आप देखेंगे कुछ लोगों को हार्ट पैल्पिटेशंस भी आई हैं। इनफैक्ट वो भी लोगों को आई हैं जो कि डायबिटीज़ के हवाले से ले रहे थे। तो कुछ ना कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। मैं किसी को डराना नहीं चाहती, पर ऑस्ट्रेलिया में एक औरत जो है मिडेश थी, उन्होंने ली थी Ozempic की dose and eventually she passed away. देखिए क्या होता है ना कि कोई भी मेडिसिन लेने से पहले हर डॉक्टर पहले ये समझता है कि आपकी बॉडी को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। ये ओवर the counter ऐसे जाके नहीं आप ले सकते हैं because okay I want go for weight loss या जल्दी वेट लॉस करना है। अब पायल का या फिर कुशा कपिला का या फिर स्वाति बसरा, इन सब लोगों का मुझे नहीं पता कि एग्जैक्टली क्या हुआ, बट किसी ने भी कॉन्क्रीट तरीके से सामने आके अपना वेट लॉस रिजीम नहीं बताया है। अगर कोई भी ये सोचता है कि फैट बर्नर लेने से वेट लॉस हो सकता है, जो मैं नहीं कह रही कि इन तीनों ने लिया होगा जी, हो सकता है ऑर्गेनिकली वेट लॉस करा हो, बट एक बात मैं नोटिस कर रही हूँ कि कुशा कपिला, स्वाति और पायल में से पायल के फेस पे अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा एजिंग आ चुकी है। एंड वो क्यों होता है? Ozempic का एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है और वो है Ozempic रिंकल्ड फेस। तो मैं नहीं कह रही कि रिंकल्स are bad, वो एजिंग के साथ तो आते ही हैं, बट बहुत रैपिडली मैं एक चीज़ नोटिस कर रही हूँ कि तीनों लोगों की जो मैं बात कर रही हूँ, कुशा, पायल और स्वाति, उसमें से अगर आप पायल का फेस जाके देखोगे तो वो जो एक्सेसिव वेट लॉस और हुआ भी है, हमने देखा है कि पायल ने लिटरली इतना कम कर लिया है। अगेन गुड है अगर ऑर्गेनिकली करा है, बट अगर किसी और चीज़ को लेके, फैट बर्नर को लेके किया गया है, then it is actually very very harmful, because Payal के फेस पे रैपिड एजिंग दिख रही है। फेस की जो स्किन है वो इतनी लूज हो चुकी है, जबकि दिखाते हैं ये लोग अपने वीडियोस में अक्सर, दो बीवी वाला व्लॉगर दिखाता है जो उसका हस्बैंड है कि सॉरी दो नहीं तीन, मतलब तीन नहीं दो, एक तो डिवोर्स हो चुका है ना, हाँ, तो ये ज़बरदस्त व्लॉगर दिखाता है कि बहुत वेट लिफ्टिंग, बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ ट्रेनिंग दोनों पायल और कृतिका करते हैं, बट पायल की बॉडी लिटरली इस तरीके से घट रही है जैसे आ, मतलब वो कुछ खा ही नहीं रही है, है ना। तो अगर एक्सट्रीमली आप कैलोरी डेफिसिट पे जाते हो, again it is a bad idea, यानी आप खाना बिल्कुल कम कर देते हो तो आपकी बॉडी में आपको बता दूं कि इस तरीके से ढलेगी, स्किन बहुत लूज हो जाएगी। वेर अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते हो, अच्छा खाना खाते हो, तो बॉडी में फैट की जगह मसल्स आ जाएंगे और आपको अनहेल्दी या कमज़ोर फील नहीं होगा। किसी ने मुझे उस दिन मैसेज करके बोला था जाके देखना पायल के व्लॉग्स, वो अक्सर बीमार पड़ती हैं। तो मुझे लगता है कि वो इसलिए भी पड़ती हैं because वो एक हेल्दी डाइट पे नहीं, हेल्दी इन the sense जहाँ पे आप अपनी बॉडी पे ध्यान दें और एक अच्छी न्यूट्रिशनल बैलेंस डाइट लें along with a good amount of exercise. But जहाँ आपको लगता है कि एक्सटर्नल चीज़ें लेने से, फैट बर्नर लेने से या फिर बिना प्रिस्क्रिप्शन के Ozempic लेने से, क्योंकि जिनको प्रिस्क्राइब करी गई है, जो टाइप टू डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं, उन्हें तो लेनी होगी, बट जो ऐसे ही ले लेते हैं बिना पूछे डॉक्टर से, आप अपनी बॉडी के साथ क्यों खेल रहे हो?
जो भी लोग ले रहे हैं वो ये सोच नहीं रहे हैं कि कुछ दिन की अच्छी बॉडी, पतली बॉडी के लिए आप अपनी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ, आप अपने लिटरली किडनी और लिवर, इन सब के ऊपर इम्पैक्ट इवेंचुअली आएगा। और हार्मोनल इम्बैलेंस, ये तो एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है fat burners का जो मार्केट में है। सोचिए, इंसोम्निया यानी नींद ना आना रात को, liver damage, high blood pressure, hormonal imbalance and numerous allergies, ये सब कुछ आपकी बॉडी में अगर हो जाएगा just due to the fact कि आपको जल्दी से रैपिडली वेट लॉस करना था, जबकि वक्त लग के छः महीने नहीं तो एक साल, एक साल नहीं तो दो साल, कोई बात नहीं, slow and steady wins the race, ultimately body जीत जाएगी आपकी, तो और क्या चाहिए। ये सारे साइड इफेक्ट्स के साथ किसको आगे बढ़ना है? Fat burners, केमिकल्स, बाहर की चीज़ें क्यों बॉडी में डालनी है? मैं तो खुद बहुत सारे लोगों की आजकल वेट लॉस जर्नी देख के हैरान हो रही थी कि चक्कर क्या है। मुझे भी जानना था कि ऐसा कौन सा इन लोगों पे इंस्टेंट इलाज आ गया है जो दो दो तीन तीन महीने में सब ऐसे स्लिम हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपको सबको समझ में आ ही रहा होगा। और इतना ज़रूर कहूँगी कि फ़ैट बर्नर ना लेने के अलावा एक बात और कहूँगी, बहुत ज़्यादा कैलोरी डेफिसिट पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है कि बॉडी में बेसिक प्रोटीन की, फाइबर की, कार्बोहाइड्रेट की कमी ये सब होती है ना, और फिर क्या होता है कि आपके बालों पे, आपकी स्किन पे इम्पैक्ट आता है। जब मैंने इनिशियली बहुत स्टार्टिंग की स्टेज में वेट लॉस किया था तो उस टाइम पे बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स मैं calorie deficit weight loss diet के सह रही थी, यानी कम खाना खाने की वजह से बाल जो हैं वो ऐसे झड़ने से लग गए थे, स्किन जो है वो बिल्कुल डल हो गई थी। बट अभी रिसेंटली जब मैंने एक ऐसी वेट लॉस डाइट अपनाई है जहाँ पे मैं बहुत कम खाना नहीं, मतलब फोर्टीन हंड्रेड कैलोरीज पे मैं क्लोज करती हूँ रोज़, विद चीट डेज पे टू थाउजेंड कैलोरीज, और लगातार मैं जिम जाती हूँ कम से कम पाँच दिन, जिसमें सैटरडे संडे जो होता है मैं कोशिश करती हूँ कि घर पे मैं अपनी एक्सरसाइज, रनिंग या वॉक ज़रूर करूँ, which is जो मेरे नंबर ऑफ स्टेप्स हैं वो पूरे होने चाहिए। और अगर नहीं होते हैं, पाँच हज़ार स्टेप पे क्लोज हो रहा है तो कोई बात नहीं, मैं साथ में कुछ ऐसी एक्सरसाइज ज़रूर इनकॉर्पोरेट करती हूँ कि वो मेरा जो कैलोरी बर्न है वो कंसिस्टेंट रहे थ्रू आउट the week. तो अपनी बॉडी को एक्टिव बनाना is important. Gym जाना या फिर घर पे भी एक्सरसाइज जैसे आपको सही लगे करिए, काइजन टेक्निक पहले भी बताई थी वो अपनाइए। बट बॉडी में अजीब से केमिकल्स या फिर वो हार्मोन्स डाल के जो हमारी बॉडी के हार्मोन्स को मिमिक करते हैं उनको लेके ये ना समझे कि ये शॉर्टकट सही होगा, क्योंकि कोई भी शॉर्टकट सही नहीं होता। कहीं जल्दी वेट लॉस के चक्कर में shortcut to heart diseases, insomnia, blood pressure ना बन जाए। तो ultimately at the end I would like to give this message to everyone कि एक हेल्दी ऑर्गेनिक डाइट और एक्सरसाइज रिजीम होगा तो वक्त ज़रूर लगेगा, पर आपकी बॉडी ऐसी टोन्ड होगी कि आप खुद विश्वास नहीं करेंगे that this is you, and you will be proud of yourself of the developments that you will see in your body. और आखिर में Ozempic कोई भी ऐसा इंसान ना ले जिनको प्रिस्क्राइब नहीं करा गया, क्योंकि जिन लोगों के लिए ये दवाई है उनके लिए शॉर्टेज हो गई है मार्केट में, क्योंकि हर कोई जाके ले रहा है और अब Ozempic मिलती ही नहीं है आसानी से, जो कि टाइप टू डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए काफ़ी ज़रूरी है। So it's better for us to leave Ozempic for those जिन्हें इसकी ज़रूरत है। और जिनको नहीं समझ में आता और लगता है कि केमिकल्स और ये सब लेने से फैट बर्न करना है तो मैं क्या कह सकती हूँ, बहुत ही सरल शब्दों में ज़बरदस्त दो बीवी वाले व्लॉगर एंड फैमिली को मैं यही मैसेज दूँगी कि जियान है आप। समझने वाले समझ जाएँगे और जो ना समझे वो उनके फ़ैन। आज के लिए इतना ही। फरी बच्चों को खाना खिलाते रहिए और फरी बच्चों में सब आते हैं, कैट्स, डॉग्स और हमारी गौ माता। बस दिल से सबकी सेवा करते रहिए। Thank you so much for doing your bit for the society. आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।